Hello and welcome to my YouTube channel RPN SHARMA. Myself Nitin Kumar. Hello friends, हम कर रहे थे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक जिसका नाम था DIRECTION SENSE. DIRECTION SENSE इसके हमने नाइन पार्ट कंप्लीट कर लिए थे, आज हम करेंगे टेंथ पार्ट। ठीक है, तो टेंथ पार्ट में हम एक न्यू टाइप की प्रॉब्लम देखेंगे जो कि हमारे पास है प्रॉब्लम सिक्स्थ। ठीक है, प्रॉब्लम सिक्स्थ है हमारे पास रोटेशन बेस्ड क्वेश्चंस। ठीक है, रोटेशन बेस्ड क्वेश्चंस हमारे पास किस तरीके के होंगे हम देख लेते हैं इसकी एग्जांपल। तो एग्जांपल है हमारे पास एग्जांपल नंबर 19। एग्जांपल नंबर 19 क्या है? एग्जांपल 19 को देखने से पहले हम एक कंसेप्ट देख लेते हैं। इसमें हमारे पास रोटेशन है तो रोटेशन या तो क्लॉकवाइज होती है या तो एंटी क्लॉकवाइज होती है। अगर हमारे पास क्लॉकवाइज रोटेशन 5 डिग्री अगर है और हमारे पास एंटी क्लॉकवाइज सेम टाइम पे 5 डिग्री है तो इसकी जो रोटेशन हो जाएगी वो होगी हमारे पास ज़ीरो। कैसे? जैसे ये हमारे पास कंपास है, नॉर्थ है, साउथ है, ईस्ट है, वेस्ट है। ठीक है, तो एक आदमी है यहाँ पे है, यहाँ से अगर वो मान लो 5 डिग्री क्लॉकवाइज चला गया, ठीक है, सेम टाइम पे वो 5 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज चला गया तो वो वापस अपनी जगह पे आ जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि ये जो 5 डिग्री क्लॉकवाइज है और 5 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज अगर दोनों सेम है तो ये आपस में कैंसिल हो, कैंसिल हो जाएंगी और आदमी जो है अपनी जगह पे ही रहेगा। ठीक है, तो ये हम देख लेते हैं किस तरीके के क्वेश्चन हमें कैसे सॉल्व करने हैं। ठीक है, तो हमारे पास क्वेश्चन है a man is facing west. ठीक है, एक मैन है वेस्ट की तरफ देख रहा है, दैट मीन्स ये हमने रेफरेंस कंपास बना दी। एक मैन है जो देख रहा है वेस्ट की तरफ, ये मैन है, ये इसका लेफ्ट है, ये इसका राइट है और ये देख किस तरफ रहा है, वेस्ट की तरफ देख रहा है। ही टर्न्स 175 क्लॉकवाइज, तो हमने इसमें क्लॉकवाइज अलग से लिखना है। हमें कैसे लिखना है इस क्वेश्चन को, हमें यहाँ पे लिख लेना है क्लॉकवाइज और यहाँ पे लिखना है हमने एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, तो हमारे पास सबसे पहले है he turns 175 clockwise, that means 175 clockwise में हमने लिख लेना। ठीक है, एंड देन 200 एंटी क्लॉकवाइज, तो 200 एंटी क्लॉकवाइज है तो 200 एंटी क्लॉकवाइज में लिख लेना है। ठीक है, देन 275 क्लॉकवाइज, देन प्लस 275 हमने क्लॉकवाइज लिख लेना है। ठीक है, देन 145 एंटी क्लॉकवाइज प्लस 145 एंटी क्लॉकवाइज में लिख लेना है। ठीक है, and finally turns, and finally turns, finally कितना टर्न कर रहा है, And finally turns 30 degree, यहाँ पे 30 डिग्री होगा, ठीक है। Finally turns 30 degree clockwise, तो फाइनली ये टर्न कर रहा है 30 डिग्री क्लॉकवाइज, ठीक है। देन क्वेश्चन पूछ रहा है in which direction is he facing now, तो अभी ये कौन से डायरेक्शन में फेस कर रहा है, ठीक है। तो ये निकालने के लिए हमें क्या करना है, क्लॉकवाइज को प्लस कर लेना है। जब क्लॉकवाइज को प्लस करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी हमारे पास कितनी, 480, ठीक है। जब एंटी क्लॉकवाइज को हम प्लस करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी 375, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, बड़े में से छोटा निकालेंगे। ये हमारे पास 480, 480 में से हम माइनस कर देंगे 375, ठीक है। जब 480 में से 375 माइनस कर देंगे तो हमारे पास आ जाएगा वन थर्टी फाइव, ठीक है। तो 135 हमारे पास कौन सा आ जाएगा, क्लॉकवाइज आया जाएगा, क्योंकि क्लॉकवाइज की वैल्यू क्या थी, बड़ी थी, 135 क्लॉकवाइज, ठीक है, 135 क्लॉकवाइज। दैट मीन्स पहले पर्सन वेस्ट की तरफ देख रहा था, जब अब 135 वो क्लॉकवाइज मूव करेगा तो वो किस तरफ देखेगा, तो ये हमारे पास यहाँ तक मूव किया, यहाँ से यहाँ तक मूव किया 90 डिग्री, यहाँ से यहाँ तक मूव किया कितना हो गया 180 डिग्री, ठीक है। यहाँ पे कितना है 135, 180 यहाँ पे हो गया, ठीक है। लेकिन मूव कितना कर रहा है, 135 मूव कर रहा है, दैट मीन्स 90 प्लस समथिंग, ठीक है। दैट मीन्स यहाँ पे जैसे होगा वो, ठीक है, यहाँ जैसे मतलब कौन से डायरेक्शन में है वो, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में। तो हमारे पास अगर हम ऑप्शन में देखें, नॉर्थ ईस्ट हमारे पास कौन से ऑप्शन में आ रहा है, ऑप्शन नंबर बी में आ रहा है। So option B is the correct answer, ठीक है। ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसमें समझने वाली बात यही है कि जो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में है उनको एक जगह पे लिख लेना है, जो एंटी क्लॉकवाइज में है उसको एक जगह पे लिख लेना है, ठीक है। क्लॉकवाइज को अलग से प्लस करना है, एंटी क्लॉकवाइज को अलग से प्लस करना है। फिर उसके बाद इनको आप इसमें हमने इनका डिफरेंस निकाल लेना, माइनस कर लेना है। जो बड़ी टर्म होगी उसमें से छोटी टर्म निकाल लेनी है, और जो हमारे पास टर्म रिजल्ट आएगा वो बड़ी टर्म का रिजल्ट आएगा। यहाँ पे बड़ी टर्म थी 480 डिग्री, दैट मीन्स क्लॉकवाइज वाली, तो ये जो वैल्यू बची ये किसकी बची, क्लॉकवाइज की, ठीक है। तो पहले अगर वो पर्सन वेस्ट की तरफ देख रहा था तो जैसे ही 135 डिग्री वो क्लॉकवाइज मूव किया, दैट मीन्स वो यहाँ पे आ गया, इस जगह पे आ गया, इस जगह पे आ गया, तो ये जगह है हमारे पास नॉर्थ ईस्ट की, ठीक है। तो सो नॉर्थ ईस्ट हमारे पास क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं इसी टॉपिक के ऊपर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास question number twenty. Question number twenty क्या कह रहा है? सुशील इज फेसिंग साउथ, ठीक है। सबसे पहले तो हमने रेफरेंस कंपास ड्रा किया, ये आ गया नॉर्थ, ये आ गया साउथ, ये आ गया ईस्ट, ये आ गया वेस्ट, ठीक है। तो सुशील है वो किस तरफ देख रहा है? साउथ की तरफ देख रहा है, दैट मीन इस तरफ देख रहा है सुशील, ठीक है। ही टर्न्स राइट, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास राइट और लेफ्ट का कंसेप्ट है, ठीक है। तो इसमें एक कंसेप्ट हमने याद रख लेना है कि हमारे पास एक लेफ्ट, अगर एक लेफ्ट है और एक राइट है तो ये दोनों क्या है, आपस में कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। जैसे वहां पे क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज कैंसिल हुआ था, यहाँ पे भी अगर एक लेफ्ट है एक राइट है तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे। मान लो दो लेफ्ट हैं दो राइट हैं तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम बात करें ही टर्न्स राइट, ठीक है, राइट टर्न किया तो हम इसको कैसे लिखेंगे, सबसे पहले राइट वाली वैल्यू फिर लेफ्ट वाली वैल्यू, ठीक है। तो राइट वाली वैल्यू एक आ गई, एक यहाँ पे लिखा plus then right again that means plus one, ठीक है, देन लेफ्ट, ठीक है, लेफ्ट में वन आ गया, देन अगेन लेफ्ट इसमें प्लस वन आ गया, and finally right, finally right आ गया, ठीक है। तो इसकी value one plus one plus one हो गया थ्री, इसकी वैल्यू आ गई टू, थ्री में से टू गया वन बचा, वन बचा किसका, इसका राइट का वन बचा, ठीक है, that means one right turn, ठीक है। पहले वो नॉर्थ की तरफ देख रहा था, एक राइट टर्न ले लिया उसने, ये आ गया इसका लेफ्ट, ये आ गया इसका राइट, एक राइट टर्न ले लिया, इसका मतलब हो गया कि अभी वो किस डायरेक्शन में देख रहा है, ईस्ट डायरेक्शन, अभी वो किस डायरेक्शन में देख रहा है, राइट टर्न लिया, अभी पहले देख रहा था, सॉरी पहले देख रहा था वो नॉर्थ की तरफ नहीं देख रहा था, साउथ की तरफ देख रहा था, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। पहले अगर वो साउथ की तरफ देख रहा था तो यहाँ पे इसका आ गया, ये आ गया लेफ्ट, ये आ गया राइट, ठीक है। तो अगर साउथ की तरफ देख रहा था, एक राइट टर्न ले लिया, राइट टर्न दैट मीन्स इस साइड ले लिया एक टर्न, तो अभी वो किस तरफ देखेगा, वेस्ट वाली साइड देखेगा, ठीक है। तो वेस्ट वाली साइड देखेगा, हम देखेंगे आंसर इसमें वेस्ट कौन से ऑप्शन में है, ऑप्शन नंबर डी में। So option D is the correct answer.
अगर ये वीडियो इंटरेस्टिंग लग रही है तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.
Next question है हमारे पास, वैसे ही टाइप का क्वेश्चन है, ट्वेंटी वन क्वेश्चन है। Dheeraj is facing south west, ठीक है। यहाँ पे हमने रेफरेंस सिस्टम बना लेना है, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, ठीक है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे धीरज देख रहा है साउथ ईस्ट की तरफ देख रहा है, साउथ ईस्ट दैट मीन्स यहाँ पे इस साइड कहीं देख रहा है धीरज, ठीक है। तो इस साइड देख रहा है। He takes टू वन थ्री टर्न, दो सौ तेरह टर्न वो ले रहा है आप 90 डिग्री के क्लॉकवाइज, ठीक है। दैट मीन्स मैं यहाँ पे अलग से बना दूं अगर, तो ये एक 90 डिग्री का टर्न ले लिया, ये दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, ऐसे करते करते ये 213 टर्न ले रहा है 90 डिग्री के, वो भी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो अगर ये 213 90 डिग्री का टर्न ले रहा है तो हमारे पास इस रेफरेंस सिस्टम में अगर एक टर्न ले लिया 90 का, दूसरा ले लिया, तीसरा ले लिया, चौथा ले लिया, अगर चार टर्न ले लिए तो इसका मतलब हो गया कि वो सेम अपनी प्लेस पे वापस आ जाएगा, यहाँ से चला था यहाँ पे ही वापस आ जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब हो गया कि अगर हम 213 को 4 से डिवाइड करें, ठीक है, 213 को अगर हम 4 से डिवाइड करें, 213 डिवाइडेड बाय 4, ठीक है, तो यहाँ पे अगर हम इसको 4 से डिवाइड करें, ये आ गया 5 से पहले करेंगे, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, यहाँ पे बचा थर्टीन, फाइव थ्री ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पे बचा रिमाइंडर वन, ठीक है। दैट मीन्स हमारे पास जो 53 टर्न्स हैं, ठीक है, उससे क्या हो रहा है, वो अपनी सेम प्लेस पे वापस आए जा रहा है, ठीक है। एक ही ऐसा टर्न है जिससे कि वो 90 डिग्री क्या कर रहा है, आगे क्लॉकवाइज मूव कर रहा है। दैट मीन्स एक टर्न है, एक टर्न कितने का हमारे पास है, 90 डिग्री का। दैट मीन्स वो जो नॉर्थ ईस्ट साइड देख रहा है, ठीक है, सॉरी साउथ ईस्ट साइड देख रहा है, वो 90 डिग्री एक और टर्न करेगा, ठीक है, क्लॉकवाइज। तो जिस साइड वो, जिस साइड वो पहुंच जाएगा उसी साइड वो क्या कर रहा है, देख रहा है, ठीक है। तो 90 डिग्री मूव करने के लिए दैट मीन्स ये कुछ यहाँ होगा, यहाँ पे था 90 डिग्री मूव किया, यहाँ पे आ गया, that means south west direction में ये आ गया, ठीक है। साउथ सॉरी ये किस साइड आ गया, 90 डिग्री मूव किया ना, आ, इतने। In which direction is he finally facing, finally वो किस डायरेक्शन में फेस कर रहा है, ठीक है। तो पहले किस में था, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में था, ठीक है, 90 डिग्री मूव किया, ये यहाँ से 90 डिग्री मूव किया, ये देखेगा किस डायरेक्शन में, साउथ वेस्ट डायरेक्शन में, ठीक है। तो ये किस तरफ देख रहा है, साउथ वेस्ट डायरेक्शन की तरफ, ठीक है। साउथ वेस्ट किस में है हमारे पास, ऑप्शन सी में है, ठीक है। इसका आंसर ऑप्शन सी है।
If you like the videos then like, comment, share and subscribe my YouTube channel.